हे गाइस, तो आज आपको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ क्लास एट के Geography के chapter 4 जो कि है Agriculture. तो आप लोग जो है इस पूरे वीडियो को एक्टिव माइंड से देखें, क्योंकि Geography में बहुत सारे छोटे बड़े कॉन्सेप्ट होते हैं और उन सबको जो है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पर ये जो पूरा चैप्टर है इसको मैंने तीन पार्ट में बांटा है, ये इसका फर्स्ट पार्ट है और आगे वाले जो भी पार्ट है उनका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो यहाँ पर आइए देखते हैं कि आखिर हमें इस चैप्टर में क्या बताया गया है। तो यहाँ पर तीन बच्चे गुरप्रीत, मधु और टीना जो थे वो गांव की तरफ से जा रहे थे। तभी वो जो एक किसान को देखते हैं जो कि मिट्टी को कोड़ रहा होता है। वो उसे पूछते हैं कि आखिर ऐसा वो क्यों कर रहा है, तो किसान उन्हें कहता है कि वो जो है गेहूं की खेती कर रहा है, इस वजह से वो जो है मिट्टी को कोड़ कर उसके अंदर मैन्योर डाल रहा है ताकि जो मिट्टी है वो फर्टाइल हो जाए और उसका जो गेहूं है वो और अच्छे से ग्रो करे। बाद में वो कहता है कि वो उस गेहूं को फिर बाद में ले जाएगा और मंडी में बेच देगा, जहां पर जो है उसको ले जाया जाएगा फिर फैक्ट्रीज़ में, जहाँ पर उसको पीसा जाएगा और ब्रेड और बिस्किट बनाने में इस्तेमाल किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किसान ने सबसे पहले क्या किया, तो गेहूं को उगाया, बाद में उसको किसी चीज़ में रख कर ले गया कहाँ, तो मंडी में, फिर वहाँ पर उसको बेच दिया, फिर वहाँ से उसको ले जाया गया फैक्ट्री में, फिर वहाँ पर उसको क्या किया गया, आ, मतलब जो आटा बनाकर उसमें कुछ मिक्स करके ब्रेड और बिस्किट बनाया गया। तो ये आप प्रोसेस देख सकते हो। तो ये जो आपका प्लांट से एक फिनिश प्रोडक्ट जो बना है, इसमें कुछ प्रोसेस इन्वॉल्व है, इसे हम लोग कहते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, जिसमें आपका तीन टाइप है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखते हैं प्राइमरी एक्टिविटीज़ को। तो इसमें क्या है कि नेचर के अंदर जो भी नेचुरल रिसोर्स है, मीन्स जो पहले से उपलब्ध है नेचर में, उससे हम लोग क्या करते हैं, या तो एक्सट्रैक्ट करते हैं या उसको प्रोड्यूस करते हैं। लाइक क्या हो गया, हमने बीज को लिया, उसे क्या किया, तो उससे हमने फल सब्जी उगाए, या फिर ये वीट हो गया, राइस हो गया, इसको ग्रो किया, तो ये आपका प्रोडक्शन में आ गया। वही दूसरी तरफ देखिए कि आपने आयरन को एक्सट्रैक्ट किया, कॉपर को एक्सट्रैक्ट किया, तो वहाँ पर आपने आयरन को प्रोड्यूस नहीं किया, वो पहले से है, उससे हमने क्या किया, तो बस नेचर से एक्सट्रैक्ट किया। तो ये आपका क्या आ गया प्राइमरी एक्टिविटी में। ये पूरा जुड़ा रहता है नेचर से कि आपने नेचर से कोई चीज़ को या तो प्रोड्यूस किया या फिर एक्सट्रैक्ट किया। फिशिंग में आ गया कि आपने मछली को क्या किया, तो पानी में वो था पहले से, आपने उसको बस नेचर से लिया है। नाउ सेकेंडरी एक्टिविटी, तो सेकेंडरी एक्टिविटी क्या होता है कि आपने प्राइमरी एक्टिविटी में जो भी चीज़ लिया है, जो भी सामान या तो आपने एक्सट्रैक्ट किया या प्रोड्यूस किया है, तो उसको लिया आपने, उसको थोड़ा मिक्सअप किया, मीन्स थोड़े चेंजेस लाए और देन उससे कुछ नया बना दिया। लाइक मैं अगर बात करूँ बिस्किट की, तो यहाँ पर आपने वीट को लिया, उसको पीस के आटा बनाया, फिर चॉकलेट मिक्स किया, कुछ और मिक्स करके क्या किया, तो आपने बिस्किट बना दिया। या फिर आपने कॉटन लिया, कुछ उसमें और मिक्स किया, लाइक उसमें रंग डालें, ये करके आपने एक क्लॉथ बना दिया। तो ये आपका सेकेंडरी एक्टिविटी में आ गया। ना इसके बाद आता है टर्सरी एक्टिविटी। तो ये सबसे मेन होता है क्योंकि ये प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटी को सपोर्ट करता है।
जैसे कि मुझे फल सब्जी उगाना है, उसके लिए मुझे बीज चाहिए, तो मुझे पैसे तो चाहिए होंगे बीज खरीदने के लिए। तो ये क्या करता है, जो टर्सरी होता है वो बैंकिंग सपोर्ट करता है। दूसरा ये कि सामान जो है, जैसे कि मैंने बहुत सारे बिस्किट्स बना दिए हैं, अब उसको एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाना है, उसको डिलीवरी करना है, देन उसके लिए भी तो कुछ चाहिए, तो यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन हो गया, कम्युनिकेशन का सुविधा भी मिलता है इसके अंदर। तो जो ये टर्सरी होता है ये क्या करता है, तो ये सपोर्ट करता है प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटी को। तो ये हो गया। तो इसके आगे आता है Agriculture के बारे में। Agriculture एक प्राइमरी एक्टिविटी है क्योंकि इसके अंदर हम लोग फसलों को उगाते हैं। तो ये क्या है, मैंने आपको बताया ये सब किसमें आता है, प्राइमरी एक्टिविटी में। साथ में हम लोग एनिमल हस्बेंड्री मीन्स पशु पक्षी इन सब का देखभाल भी करते हैं, क्योंकि उनसे जो है हमें या तो मिल्क या फिर मीट ये सब मिलने वाला है, इसलिए। तो ये जो Agriculture हो गया, ये आपका मतलब वर्ल्ड पूरे लेवल पे देखूँ तो लगभग 50% जो पीपल हैं जो पूरे दुनिया में रहते हैं वो सब क्या करते हैं, तो Agriculture करते हैं, मीन्स वो लोग प्राइमरी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं। लेकिन वही इंडिया का देखा जाए तो इंडिया में जितने भी लोग हैं उनके 2/3 जो भी लोग हैं वो सब जो है Agriculture में इन्वॉल्व है। इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि देखिए हर जगह पर जो टेम्परेचर हो गया, क्लाइमेट हो गया, वो चेंज रहता है। लाइक यहाँ पर अगर देखा जाए जम्मू कश्मीर का और आपका राजस्थान का, तो राजस्थान में बहुत गर्मी पड़ती है, वहीं आप वहाँ पर बहुत ठंडी पड़ती है। इसलिए यहाँ पर ये देखा जाता है कि किसी जगह का कैसा टेम्परेचर है, क्लाइमेट कैसा है, वो किस हाइट पे है, ताकि हम लोग ये पता लगा सकें कि वहाँ पर कौन सा जो फसल है वो सही से उग पाएगा, कौन सा नहीं उग पाएगा। साथ में वहाँ पर किस एनिमल को हम लोग जो है सही से पाल पोस पाएंगे। तो ये इस चीज़ को जो है देखा जाता है Agriculture में। यहाँ पर जो आपको मैप दिया गया है और उसमें जो कलर्ड पोर्शन है वो शो करता है कि वो प्लेस जो है वो सूटेबल है क्रॉप को ग्रो करने के लिए। तो यहाँ तक आप समझ गए। इसके आगे आता है आपका फार्म सिस्टम। तो ये बहुत ही बेसिक टॉपिक है क्योंकि इसके अंदर Agriculture का प्रोसेस बताया गया है। लाइक फसल को उगाने के लिए हम लोग पहले मिट्टी को कोड़ते हैं, उसमें बीज डालते हैं, बाद में उसको इरिगेट करते हैं, उसके अंदर मैन्योर फर्टिलाइज़र डालते हैं, फिर बाद में उसको क्या करते हैं तो उसको मशीन यूज़ करके या फिर खुद से जो है उसको हार्वेस्ट कर लेते हैं। तो इससे हम लोग क्या मिलता है, तो क्रॉप मिल जाता है। या फिर हम लोग किसी पशु पक्षी का जो है उसका देखभाल करते हैं ताकि हमें जो है दूध मिल सके, या फिर हमें जो है ऊल मिल सकते हैं, या फिर हमें मीट मिल सके। तो ये चीज़ बस बताया हुआ है कि हम लोग जो है फार्मिंग क्यों करते हैं, उसका प्रोसेस और उसका आउटपुट। तो ये इसमें आ गया कि लाइक फसल उगाने पे हमें क्या मिलता है, देखभाल करेंगे पशु पक्षी का तो हमें क्या-क्या मिलेगा। तो ये आ गया आपका फार्म सिस्टम में। नाउ अब हमें बताया गया है टाइप्स ऑफ फार्मिंग के बारे में, क्योंकि अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से जो है फार्मिंग किया जाता है और ये डिपेंड करता है कि वहाँ का ज्योग्राफिकल कंडीशन कैसा है, वहाँ पर कितना उस चीज़ की डिमांड है, या फिर वहाँ का जो टेक्नोलॉजी है ये कैसा है। तो ये सब चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो इस वजह से हमें जो है दो मेन टाइप्स के फार्मिंग के बारे में पढ़ना है, जो कि है सबसिस्टेंस फार्मिंग और कमर्शियल फार्मिंग।
आप सब्सिस्टेंस फार्मिंग के बारे में बस इतना समझो कि मैं बस उतना ही करूँगा जितने मेरे और मेरे फैमिली का काम चल जाए। मतलब मैं बस उतने ही जो है फसलों को उगाऊंगा ताकि मैं और मेरी फैमिली खा पी सके, या फिर उतने ही पशु पक्षी का देखभाल करूँगा ताकि उनसे मेरे और मेरे फैमिली लायक ही दूध या फिर मीट मिल सके। तो ये हो गया आपका सब्सिस्टेंस फार्मिंग का। ना इसके आगे जो है बताया गया है कि इसमें बहुत कम आउटपुट रहता है। सिंपल सा बात है, यहाँ पर मैं और मेरे फैमिली के बारे में सोचा हूँ तो आउटपुट तो कम रहेगा, साथ में टेक्नोलॉजी का लेवल होता है वो कम होता है, मतलब इसमें ज़्यादा टेक्नोलॉजी हमें नहीं चाहिए। अब जो ये सब्सिस्टेंस फार्मिंग है इसको आगे क्लासीफाई किया गया आपका इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग और प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग में। मतलब चीज़ वही है, हम लोग अपने अपने फैमिली के लिए प्रोड्यूस कर रहे हैं, बट इसके तरीके अलग अलग हो गए हैं। तो आइए देखते हैं इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग को। तो ये जो फार्मिंग है ये ऐसे जगह पर किया जाता है जहाँ के क्लाइमेट में साल भर में मैक्सिमम डेज धूप निकला रहा है, साथ में वहाँ का जो सॉइल है वो फर्टाइल रहा है। उस जगह पर किसान क्या करते हैं कि एक छोटे से लैंड पर अपना सिंपल टूल लाइक प्लो और सिकल का इस्तेमाल करते हैं और खेती करते हैं। उनका मेन क्रॉप होता है राइस। मान लेते हैं एक साल भर में उन्होंने छः महीने में राइस को उगाया, बाकी का जो छः महीना बचता है उसके अंदर वो अदर क्रॉप हो गया लाइक वीट, मेज, पल्सेस, ये सबको उगाते हैं, ठीक है। और यही चीज़ वो हर साल रिपीट करते हैं और उसी ज़मीन पर मीन्स उसी लैंड पर हर साल यही चीज़ रिपीट करते हैं। जो इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग जो है ये उन जगह पे और अधिक होता है जहाँ का थोड़ा मतलब नेचर जो होता है वो मानसून टाइप का हो। लाइक आपका हो गया साउथ में हो गया, आपका साउथ ईस्ट हो गया और ईस्ट एशिया जो हो गया वहाँ पर। नाउ हम लोग देखते हैं प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस Agriculture या फिर मैं कहूँ फार्मिंग को। तो ये इंक्लूड करता है आपका shifting cultivation and nomadic herding. तो जैसा कि हम लोग इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग में या फिर Agriculture में हमने ये देखा था कि एक ही ज़मीन पर हर साल जो है किसान क्या क्या करता था, खेती क्या करता था। लेकिन ये जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो है ये इसका उल्टा है। इसमें जो है किसान हर साल या फिर हर दो तीन साल पर अपना ज़मीन चेंज कर देता है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन ऐसे जगह पर ज़्यादा किया जाता है जहाँ पर बारिश हुआ करती हो और जहाँ पर घने जंगल हुआ करते हो, जैसे कि नॉर्थ ईस्ट एशिया में हो गया, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में हो गया। यहाँ पर लोग क्या करते हैं कि जंगल में जाते हैं, ठीक है, उसके बाद वहाँ पर पेड़ काट के उसको जला देते हैं। जैसे ही पेड़ काट के जलाए उन्होंने, वो राख में बन गया। जैसे ही राख बना वो मिट्टी में घुल के मिट्टी को फर्टाइल कर दिया। बाद में वहाँ पर वो अपना जो मनचाहा फसल उगा देते हैं। कुछ साल बाद जो है जैसे ही वो सॉइल फर्टिलिटी लूज़ कर देता तो वहाँ उस ज़मीन को छोड़ के वो चले जाते दूसरे ज़मीन पर, फिर वहाँ पर भी वो पेड़ों को काटते और सेम प्रोसेस करते। जैसे दो तीन साल तक वो वहाँ पर जैसे ही खेती करते तब तक ये ज़मीन जो है ये रिन्यू होना शुरू कर देता है जो कि इन्होंने छोड़ दिया था। तो इस तरह से ये प्रोसेस चलता रहता है। और जो जो ज़मीन वो छोड़ते जाते हैं वो भी पाँच साल दस साल बाद क्या होता है वहाँ पर भी पूरे पेड़ पौधे उग जाते हैं, वो भी पहले जैसा हो जाता है। तो इस तरह से जो है ये लोग अपना स्लैश एंड बर्न खेती जो है चलाते रहते हैं।
नाउ आते हैं हम लोग आज के लास्ट टॉपिक पे, जो कि है नोमैडिक हर्डिंग। तो ये ऐसे जगह पर किया जाता है जहाँ का ज़मीन सूखा हो, बंजर हो, या फिर जहाँ पर हम लोग खेती जो है नहीं कर सकते हो। लाइक आपका कुछ प्लेस हो गया like region of Sahara, Central Asia, या फिर इंडिया में जैसे राजस्थान और जम्मू कश्मीर हो गया, तो वहाँ पर खेती करना संभव नहीं होता है। इस वजह से जो है वहाँ पर जो फार्मिंग के तौर पे जो हर्ट्समैन होते हैं, जिनको हम लोग चरवाहे भी कहते हैं, वो लोग क्या करते हैं कि वो अपने एनिमल्स के साथ एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जाते हैं। वो अपने साथ पानी रखते हैं, कुछ खाना के लिए भी रखते हैं, ठीक है। देन वो क्या करते हैं, जिस मतलब मूवमेंट करते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जाना, और साथ ही साथ वो अपने सिप, कैमल, यैक या गोट हो गया, इन सबको भी अपने साथ लेकर आगे चलते हैं। फिर जो है वो उन एनिमल्स को जो है उनके केयर करते हैं ताकि उन्हें दूध मिल सके, मीट मिल सके, ऊल मिल सके, ठीक है। अपना, अपने आप को हाइड करने के लिए भी, जैसे उनका चमड़ी जो होता है कुछ का उतार कर जो है उसको भी आ, नहीं होता है पहनने के लिए बनाया जाता है, या फिर ठंडे रीजन्स होते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जो है वो लोग एनिमल्स का मेनली केयर करते हैं ताकि उनसे जो है वो अपने आप के खाने के लिए और बचाने के लिए जो है जुगाड़ कर सकें। तो ये हो गया नोमैडिक हर्डिंग। तो इसमें मेनली क्या होता है, तो इसमें एनिमल इस सब का केयर किया जाता है और ये ऐसे जगह पर किया जाता है जहाँ पर फार्मिंग पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो ये था इस टॉपिक के अंदर और आज का वीडियो बस इतना ही। अब हम लोग मिलते हैं इसके सेकंड पार्ट में। तो दोस्तों आशा करूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, प्लीज़ इसको लाइक करें और अपने दोस्तों से।